हाय फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसके आगे के क्लोथ बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे इसका टी शर्ट बना लिया है और टी शर्ट के अंदर भी हम थोड़े डिज़ाइंस कैसे डालते हैं वो देखते हैं। इस टी शर्ट को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे जो श्रिंक रैप का ऑप्शन है आप इसको यहाँ पे थोड़ा एक अंदर कर लीजिए, ठीक है, ताकि ये बॉडी से एकदम कनेक्ट रहे। और ये जो इशू है हम इसको सॉल्व करेंगे। तो वन पे कर लेते हैं और यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, तो ये अप्लाई हो चुका है। तो अब इसको कैसे करेंगे वो देखिए, दो ऑप्शन है। इसको सेलेक्ट करके एडिट मोड में जाके भी इसको ऑन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सॉलिडिफाई पे जो केज का ऑप्शन है इस पे ऑन करेंगे तब आप एडिट करेंगे तो इसमें आ सकते हैं। तो इसके लिए सिंपल है, आप यहाँ पे जाइए और अल्ट जेड प्रेस करके इस सबको सेलेक्ट कीजिए, प्रोपोर्शनल एडिटिंग को ऑन कीजिए और एस प्रेस करके माउस को थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए और इसको थोड़ा सा अगर इसको ऐसे बढ़ाएंगे ना तो ये पार्ट आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। और फिर सेम इसको ऐसे करना है, थ्री प्रेस कीजिए और ट्रांसपेरेंसी ऑन है और ये वाले पार्ट को सेलेक्ट कीजिए और प्रोपोर्शनल एडिटिंग आपका ऑन है, इस बात का ध्यान रखिए। तो अगर इसको हम लोग थोड़ा छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा और ओके, तो आप देख रहे हैं ये परफेक्ट हमारा ये तैयार हो चुका है और एकदम सटा हुआ बॉडी से ये बन चुका है। तो ये टी शर्ट बन गया है। और एस जेड पहले इसको ऑफ करते हैं, एस जेड और जीरो प्रेस कर देते हैं। तो इस तरह का ये टी शर्ट इसका हो गया। तो टी शर्ट के ऊपर हम लोग तो वो तो नॉर्मल है कि एक डिज़ाइन बनाते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल आर प्रेस करके एक लूप कट हम यहाँ पे दे देते हैं। इसको सेलेक्ट करते हैं, अल्ट जेड अल्ट प्रेस करके इस सबको सेलेक्ट कीजिए और कुछ देर के लिए मैं सब डिवीज़न को, सब डिवीज़न को ऑफ करता हूँ और अल्ट ई प्रेस करके एक्सट्रूड फेस अलोंग नॉर्मल पे क्लिक करके इसको थोड़ा सा हम लोग ऊपर कर लेते हैं ताकि टी शर्ट पे जो हैंड पे फोल्डिंग होती है वो हम यहाँ पे ला रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इसको अब ऑन करूँ तो ऐसा हमको ये नज़र आएगा। तो कंट्रोल आर प्रेस करके इसके बीच में एक लूप कट यहाँ पे एक बीच में ही रख देते हैं। तो देखते हैं ये कैसा दिख रहा है, ऐसा नज़र आ रहा है। अब सेलेक्ट करके शेड स्मूथ कर देते हैं और थोड़ा इसको हम लोग कर सकते हैं कंट्रोल are और एक लूप कट यहाँ पे।
ठीक है, और फिर कंट्रोल आर. तो हम लोग देख रहे हैं कि ये कैसे काम करता है। तो जहाँ पे परफेक्ट लगे आप वहाँ पे इसको रख सकते हैं। तो जैसे ये फोल्डेड हैंड वाला इस तरह से ये बना सकता है। सेम यहाँ भी कर सकते हैं। कंट्रोल आर प्रेस करके एक लूप कट हम यहाँ पे लेके आएंगे, इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको कुछ देर के लिए ऑफ करते हैं, जी प्रेस करके इसको थोड़ा ऊपर लेके जाइए, इसको सेलेक्ट करते हैं, अल्ट प्रेस करके या इसको ऑन करके केज को आप क्या कीजिए ऑफ कीजिए, तो आपको सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। अल्ट ई प्रेस करके एक्सट्रूड फेस अलोंग नॉर्मल पे क्लिक करते हैं, ठीक है, कंट्रोल आर प्रेस करके दो लूप कट लगाते हैं और सेंटर में रख देते हैं। हम देख रहे हैं कि हम लोग कुछ इस तरह का बना रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे एक लूप कट लगाऊं तो ये मैंने बताया कि इस तरह से आप एक डिज़ाइन टाइप का इसको बना सकते हैं। और ये कॉलर कुछ ज़्यादा ही लग रहा है कि बड़ा है तो इसको सेलेक्ट करते हैं, या आप कंट्रोल आर प्रेस करके एक लूप कट यहाँ पे लगा के और ये वाले चीज़ को डिलीट कर सकते हैं ताकि ये टी शर्ट टाइप का कुछ लगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग टी शर्ट को थोड़ा मॉडिफाई कर रहे हैं हर एक एंगल से। और फिर अगर मैं इसको ऊपर लेके जाऊँ तो इसके अंदर ये प्रॉब्लम है, तो हम लोग इसको ऐसे कर देते हैं। और यहाँ पे देखते हैं सब डिवीज़न का क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो जितना परफेक्ट हो उतना ही लगाइए। अगर मैं ये बीच वाले को यहाँ से डिज़ोल्व करके देखूँ तो क्या इशू है, कोई दिक्कत नहीं। तो कम से कम आप रखने की कोशिश कीजिए और कम से कम में हो जाए तो और बेटर है। ओके, तो हमारा ये तैयार हो चुका है। अभी हम लोग पेंट तैयार करते हैं। तो इसको सेलेक्ट करते हैं, टैब प्रेस करके एडिट मोड में आते हैं, अल्ट जेड प्रेस करके वायर फ्रेम में, कहने का मतलब ट्रांसपेरेंसी मोड में आते हैं। पेंट तैयार करने के लिए सिंपल सा तरीका है, जहाँ से पेंट रखना है सी प्रेस कीजिए, सिलेक्शन टूल एक्टिव हो जाएगा। और यहाँ पे जाके सबसे पहले इसको आप फेस सिलेक्शन मोड में जाइए, सी प्रेस कीजिए। अब यहाँ से हम इसको एक्चुअली में हम देखते हैं कि ये है क्या, पेंट, हाफ पेंट है इसका, तो हम उतने सेलेक्ट करेंगे, सी प्रेस करके इसकी हाफ पेंट बनाएंगे।
इतना है तो हम लोग थोड़ा और इतना ले लेते हैं। और क्या करते हैं, इस एम्प्टी को ऑफ करते हैं। शिफ्ट डी प्रेस करके एस्केप प्रेस करते हैं और पी प्रेस करके सिलेक्शन पे क्लिक करते हैं। टैब प्रेस करेंगे तो आप ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे। अब इस पर क्लिक कीजिए तो ये पेंट आ चुका है, अलग ऑब्जेक्ट बन चुका है। यहाँ पे जाते हैं और इसके कलर को हटाते हैं और इसका एम्प्टी में देखते हैं क्या कलर है। तो हमने थोड़ा कलर ऊपर नीचे कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग बाद में चेंज कर लेंगे। न्यू कलर लेते हैं और इसको हम लोग पीला या ब्लू कर देते हैं, ठीक है। और फिर से सेम प्रोसेस हम इस पर लगाएंगे। पेंट को सिलेक्ट कीजिए और फिर श्रिंक रैप पे क्लिक करके और यहाँ पे मूव फर्स्ट और यहाँ पे आई ड्रॉपर टूल को लीजिए और बॉडी पे क्लिक कीजिए तो ये अंदर चल जाएगा। यहाँ पे टारगेट नॉर्मल प्रोजेक्ट, फिर से सॉलिडिफाई पे क्लिक कीजिए और फिर से सब डिवीज़न तो इसके अंदर है ही पहले से। तो अभी जो हमें है थिकनेस थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं, वन टू, ठीक है, ये हो चुका है। पेंट इसका हो गया। कितना मोटा रखना है वो पहले हमको डिसाइड करना होगा। थिकनेस इसकी हम इतनी बढ़ा देते हैं और अभी क्या करते हैं, यहाँ पे इसको अप्लाई कर देते हैं। टैब प्रेस करके एडिट मोड में आते हैं, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं पूरे को, एस जेड और जीरो प्रेस कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा। प्रोपोर्शनल एडिटिंग को ऑन करके एस प्रेस करके अगर हम थोड़ा सा इसको बाहर करते हैं तो ये तैयार हो चुका है, देख रहे हैं। और ई प्रेस करके एस्केप प्रेस कीजिए और जेड प्रेस करके एक बार इसको मूव कर लीजिए। ई प्रेस करके एस्केप प्रेस करके जेड प्रेस करके इसको मूव कर लीजिए, ठीक है, ताकि इसके अंडर में आ जाए। और यहाँ पे देखते हैं कि ऐसा हो रहा है तो कंट्रोल प्लस क्योंकि सिलेक्टेड है और एस वाई प्रेस करके इसको हम लोग थोड़ा अंदर ले लेते हैं, बिकॉज क्योंकि हमारा जो पेंट है वो नज़र नहीं आने वाला है। तो हमने इसका टी शर्ट और पैंट रेडी कर लिया है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखकर प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए, कोई प्रॉब्लम आती ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट के वीडियो में।